सोनन के एक शित्री अस्तार में ड्यूटी पर तैनात होमगाड के जवान ने इमानदारी का पर्चे देते हुए एक मरीज की सोने की अंगूठी बापिस की है दो दिन तक कोई भी अंगूठी की पहचान करने नहीं आया दो दिन के बाद एक महला ने अस्तार में आकर गुम हुई अंगूठी की पहचान बताई और होमगाड के जवान में उस महला को उसकी अंगूठी बापिस की अपनी गुम हुई अंगूठी पाकर महला ने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि उसके पती बेटी के इलाज करवाने के लिए अस्पाल में आये थे और उनकी जेब से अंगुठी किर गई थी उसने अंगुठी बापिस करने के लिए होमगाड के जवान का अभार विक्त किया और कहा कि आज के समय में भी इमानदारी जिन्दा है जि तो यहां हॉस्पिटल में गिरगी आज के टाइम में सकम सकम 20 से जाती है और इन होमगाड जी है उन्होंने बचारों ने वह सेफ रखी अपने पास और उनका बहुत-बहुत धन्याबाद है तो दूसरी जब मुझे पता लगा कि वह अलाउंस हुआ था तब मैंने दूसरे में बहुत कम होते ऐसे इमानदार लोग वहीं हॉमगाड के जवान ने कहा कि ड्यूटी कर्दिस में उन्हें अंगूठी मिली थी जिसके लिए उसने MS को सूचित किया था और लोगों से अपेल की थी कि अंगूठी की पहचान बताकर अंगूठी ले जाएं तो एक महिला न मैंने वहां बताया किसी की रिंग तो नहीं हुए गूम और दो चर दिन बाद कोई पुछनाया मेरे से हाम बोला मेरे पास है अंगूठी और बोला कि अपने कागज लाओ आदार काड़ दो फिर उन्होंने अदार काड़ दिया और अपनी सोने की अंगूठी की पहचान बत